आज हम जानेंगे बल्ब कैमरा को कैसे चलाना है। तो इसके साथ क्या मिलता है, एक होल्डर मिलेगा, इसमें आपको प्लस माइनस पावर दे देना है और स्क्रू के थ्रू कहीं भी वॉल में चिपका देना है, ठीक है। यहाँ पे रीसेट पिन दिया हुआ है, पिन हम प्रोवाइड करेंगे। अगर डिवाइस में कोई भी इशू आता है तो आप इसको इसमें पाँच से सात सेकंड तक डालेंगे और प्रेस करके रखना है। इसके बाद डिवाइस रीसेट हो जाएगा, फैक्ट्री मोड पे चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे SD card के लिए दिया हुआ है, वैसे SD card की ज़रूरत नहीं है। अगर SD card में रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पे SD card आप लगा सकते हैं, नहीं तो आप ऐप में सीधे रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब क्या करना है, हमें होल्डर में इसको घुमा के लगाना है। ये देखिए लग गया होल्डर में, और इसको पावर ऑन करना है। यहाँ पे लाइट जल जाएगा, इसका मतलब डिवाइस को पावर मिलने लगा। थोड़ी देर में ये नाइट विजन भी स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक से दो मिनट तक वेट करना है। जब डिवाइस is ready बोल देगा उसके बाद आपको ऐप में यूज करना है। देखिए लाइट जल गया। अब एक से दो मिनट इसको स्टार्ट होने में लगेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, ऐप को खोलेंगे। कैमरे को पावर में कनेक्ट करने के बाद दो से तीन मिनट तक वेट कर लेंगे। उसके बाद वो कैमरा ऑटोमेटिक बोलेगा डिवाइस is ready, उसके बाद यूज करना है। तो दो से तीन मिनट तक हम वेट कर लेंगे। उसके बाद क्या करना है हमें कि प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पे टाइप करना है वी तीन सौ अस्सी प्रो, ठीक है, V three eight zero pro, ये मैंने टाइप कर रखा है। इसको मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद क्या करना है आपको कि वाईफाई के सेटिंग में जाना है। इसको प्रेस करके रखना है, वाईफाई के सेटिंग में गए, यहाँ पे एम बी नाम से सीरियल नंबर बन के आएगा कैमरे का, तो इसको कनेक्ट कर लेना है। अगर नहीं आ रहा है तो एक बार ऐसे करके रिफ्रेश कर लेना है, ठीक है। इसको हमें कनेक्ट कर लेना है, ये कनेक्टेड हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, हमें ऐप को खोलना है। वी तीन सौ अस्सी प्रो ऐप को खोलना है, ठीक है। ये ओपन होने में थोड़ा टाइम लेता है। ओके, यहाँ पे क्या करना है, ट्राई विदाउट एन अकाउंट, ये लॉगिन और रजिस्टर के थ्रू नहीं करना है, ट्राई विदाउट एन अकाउंट, यहाँ पे कंटिन्यू करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि अगर डिवाइस दिख रहा है तो ठीक है, नहीं दिख रहा है तो एक बार ऊपर से रिफ्रेश कर देना है इसको। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमेशा डिक्लाइन करना है, बहुत लोग अलाउ कर देते हैं जिससे कि डिवाइस ऑफलाइन देते हैं, यहाँ पे हमेशा डिक्लाइन करना है, ठीक है। यहाँ डिवाइस आ गया, ऐड डिवाइस करना है, डिवाइस ऐड हो गया। अब ये लोकल नेटवर्क से चल रहा है, ठीक है, लैन के थ्रू चल रहा है, यानी कि डिवाइस का जहाँ तक वाईफाई है आप वहाँ तक ऑटोमेटिक देख सकते हैं। इसको बस क्लिक करना है और यहाँ पे पासवर्ड सेट करना है। पासवर्ड में क्या करना है कि डिजिट, स्पेशल कैरेक्टर और वर्ड तीनों होना चाहिए। जैसे मैं डाल देता हूँ यहाँ पे admin at the rate one two, एडमिन एट द रेट, आप कुछ भी डाल सकते हैं लेकिन तीनों करेक्टर होना चाहिए, ठीक है। यहाँ हमें कंफर्म कर लेंगे। ये डिवाइस आपका ऐड हो गया, ओपन हो गया। ये लोकल नेटवर्क से चल रहा है, डिवाइस के वाईफाई से चल रहा है। आप यहाँ से साउंड बोल सकते हैं, ठीक है, डिवाइस में सुनाई देगा।
साउंड बोल सकते हैं।
और यहाँ से आप थ्री, थ्री सिक्सटी कैमरे को कर सकते हैं, आप कहीं भी घुमा के देख सकते हैं थ्री सिक्सटी में। यहाँ से आप फ़ोटो ले सकते हैं, यहाँ से आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अब आते हैं हम बैक, ठीक है। ये कैमरा लैन के थ्रू चल रहा है। अब हमें क्या करना है कि इसको वैन के थ्रू करना है, यानी कि कहीं से भी देखना है हमें। तो कैमरा के नियर में इंटरनेट होना चाहिए। अगर कैमरा के नियर अबाउट में इंटरनेट है तो आप इसको कहीं से भी देख सकते हैं। तो इस ये कनेक्ट करने के लिए हमें ट्रिपल डॉट पे क्लिक करना है एक बार, ठीक है। सेटिंग में जाना है, उसके बाद नेटवर्क में। अभी ये कैमरे का वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट है। अभी क्या करना है, हमें इंटरनेट से कनेक्ट करना है इसको। यहाँ पे जाने के बाद आपको करना है वाईफाई स्टेशन मोड, ओके। यहाँ से सिलेक्ट वाईफाई कर लेना है जो नियर अबाउट में आपके वाईफाई है। अभी हमारा देखिए आ रहा है वाईफाई, इसको कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे पासवर्ड ऑटोमेटिक आ गया, नहीं आएगा तो आप पासवर्ड टाइप कर लेना है, सेव कर देना है। अब ये डिवाइस ऑटोमेटिक बोल देगा वाईफाई कनेक्टिंग, तो ये अब इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे आईडी आ गया और ये इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट हो गया। अब मुझे वाईफाई की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको बंद भी कर सकते हैं। अब अपने नेट के थ्रू हम देख सकते हैं, मोबाइल के नेट के थ्रू, ठीक है। ये रिफ्रेश हो गया, वाईफाई कनेक्टेड आ गया। अब इसको क्लिक करेंगे हम, अभी थोड़ा टाइम लेगा। देखिए अब कनेक्ट हो गया। अब यहाँ पे वैन लिखा गया, मतलब वाइड एरिया नेटवर्क आ गया। अब कहीं से भी आप देख सकते हैं इसको, ओके।